मक्के से अब चिन्वाडा की पहचान केवल सबसे ज्यादा उत्पादन के लिए नहीं बलकि आने वाले समय में क्रशी आधारित उद्ध्योगों वाले एक बड़े जिले के रूप में होकी। कलेक्टर वेद प्रकाश की अबिनाव पहल ने चिन्वाडा को एक नई पहचान कौन सिटी के रूप में दी है और अब चिन्वाडा देश की पहली कौन सिटी बन गया है। कि मक्का उत्पादक किसानों ने साहिक्त रूप से मक्का को भारती नहीं पूरे विश्व में खाद्दे के रूप में नई पहचान देने के अधारना पर सामुहिक मंतन किया। इस मंधन के बाद चिनवारा की पहचान पूरे देश में मक्का और मक्के आधारित उद्योगों के लिए यलो कुरांती के गड़ के रूप में होगी इस फेस्टिवल में मक्के से जुड़े किसानों, व्यपारियों, उद्यमियों, शोत करताओं, खाद उद्योगों से जुड़े कमपनियों और अनुसंधान करताओं ने मक्के की किस्मों और उसमें पाए जाने वाले निउट्रीशन के अधार पर विभिन ने खाद पदार्त से लेकर दवाईयां, कपड़ा, फूड इंड्रस्ट्री और प्रसंसकरन सहित अन्य छोटे बड़े उद्योगों की अवधारना को रखने के साथ ही मक्का के रिकॉर्ड उत्पादन में चिंद्वारा के इस महसो को मील का पत्थर बताया है। मक्का कोल स्टोर और प्रसेसिंग प्लांट ने चिंद्वारा में उद्योग खोलने के लिए जिला प्रशासन के साथ अनुबंद भी किये। मक्का के इस आयोजन में कलेक्टर वेट प्रकाश, SDM अभिलाश मिश्रा, जिला पंचायत CEO रिशी गर्ग और नगन निगम आयुक्त इक्षित गरपाले सहित उनकी टीम का विशेस योगदान रहा। जिनोंने इस महस्तों को सफल बनाने और चिंदवाड़ा को कौन सिटी के रूप में पहचान दिलाने में एहम योगदान दिया।